वेलकुम बाक टू चानल आप सब बहुत ही अच्छे होंगे तो यहां मैं आप ले लेके आँगे एक और नया और इंट्रेस्टिंग सा व्लॉग जिसमें आप लोग के साथ में और वेडिंग के डेकरेटिव आइडिया शेयर करने वाली हूं यहां हमने प्लेटिंग की हैं गोड़ अंसल्वर कॉइंज की कुछ प्यारी प्यारी शायरियों के साथ में एक डेलिकेट करने के लिए कि हम ने किसको प्रसंट की है जैसे कि यह बुआ के लिए है तो आकाश में तारे अनेक है तुरू जैसा ना कोई दुनिया में वुआ अन नानी जी मामी जी मौसी चूले में छूले तो बस इसी तरह से प्यारी प्यारी हमने ट्रेस तयार की थी अब आ गई है यह साडी के डेकुरेशन यह बेसिकली मामेरा की डेकुरेशन है जो मामी जी और हमने मिलकर की थी तो यह एक ब्लाउस है जिसमें हमने साडी को प्लीट करकर डाल दिया हैं साथ में बैंगल रखती हैं और यह सिंपल सी पाकिंग के दिखने में किती प्यारी लग रही है अग्ण उसके पर इक आप प्रक भूट प्यारा लग रहा था उसकी ड्रेसेज है वेचिट्स है कुछ कटलेरी आइटम्स है पाउचेज है थोड़े बहुत कॉस्मेटिक्स और थोड़ा शूपिस तो यह सारा उसका आना ही बोल दीजे आने की पाकिंग है यह पुरी तो हमने इसको एक प्रिंटेड जलिटीन से पाक कर दिया था ताकि काथन में डालकर उसके घर पर भीज दिया था तो यह एक मामीरा का मैं आपको ओवर्वीव दे रही हूं कि इस तरह से सारा डेकोरेशन करके हमने लगाया था और साथ में मामी जी में यह बुग्य बनाया था पैसों का बहुत ही सुन्दा दिख रहा था एक कुछ बॉक्स में पाट करके हम गोंने चुल्डी की पप्रों से राप कर दिया था कि दिखने में सुन्दल लगे खाली काटिं के बॉक्स दिखने में मजा नहीं आता तो इस तरह से हमने कुछ डेकोरेशन करके भीज दिया था तो आपको अगर यह चोटा सा प्यारा सा व्लॉग पसंद आया होगा और आपको लगा होगा आपको ले हल्फुल है तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर चैनल पे नाया है तो चानल को सब्क्राइब कर दीजिए और बाजू में बेल आइकन होगा उसको भीट कर दीजिए नेक्स व्लॉग के साथ में तब तक लिक हुआ जाल इन प्राइब कर दो चैनल इन श्वलॉग कर दो